दोस्तों, आज हम लोग बात कर रहे हैं Superconductivity के बारे में, जिसके नाम से ही पता चल रहा है कि एक ऐसा कंडक्टर जो नॉर्मल कंडक्टर्स की दुनिया में सुपरमैन की तरह काम करता है। एक Superconductor की कंडक्टिविटी नॉर्मल कंडक्टर के हिसाब से बहुत ज्यादा होती है। वो ऐसे कि नॉर्मल कंडक्टर के कंपैरिजन में एक Superconductor की रेजिस्टिविटी बहुत कम होती है, क्योंकि हमें पता है कि conductivity is inversely proportional to resistivity. जितनी कम रेजिस्टिविटी उतनी ज्यादा कंडक्टिविटी। अब अगर हमें किसी कंडक्टर की रेजिस्टिविटी कम करनी है तो हमें उसका रेजिस्टेंस कम करना होगा। तो अब सवाल यह है कि इसका रेजिस्टेंस कम कैसे होगा? तो देखिए, साल 1911 में famous Dutch scientist Kamerlingh Onnes अपने एक स्टूडेंट के साथ सॉलिड मरकरी का रेजिस्टेंस स्टडी कर रहे थे। तब उन्होंने पहली बार Superconductivity ऑब्जर्व की। वो कैसे? वो ऐसे कि उन्होंने सॉलिड मरकरी को बहुत ही कम टेम्परेचर पे रखा था, जिसके लिए उन्होंने लिक्विड हीलियम का यूज किया था एज ए रेफ्रिजरेंट। अब उन्होंने ये देखा कि 4.2 केल्विन टेम्परेचर पर मरकरी का रेजिस्टेंस पूरी तरीके से खत्म हो गया, गायब हो गया, यानी कि मरकरी 4.2 केल्विन टेम्परेचर पर एक Superconductor बन गई थी। उन्होंने एग्जैक्टली ये बताया था कि नॉर्मल टेम्परेचर पर सभी मटेरियल्स के जो एटम होते हैं वो थर्मल एनर्जी की वजह से वाइब्रेशनल मोशन करते रहते हैं, यानी कि उनके अंदर लगातार मोशन चालू रहता है। अब जैसे ही टेम्परेचर को कम किया जाता है वैसे ही थर्मल एनर्जी कम हो जाती है और एटम्स का वाइब्रेशनल मोशन कम हो जाता है। और जैसे जैसे आप लोग टेम्परेचर को कम करते जाते हो वैसे वैसे मोशन बिल्कुल ही कम होता जाता है और एक ऐसा पॉइंट आता है जब मोशन बिल्कुल ही रुक जाता है। उस समय पर रेजिस्टेंस जीरो हो जाता है और उस वक्त उस मटेरियल में से इजीली ज्यादा से ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है। कहने का मतलब है कि अगर आप एक Superconductor को एक सर्किट में लगाओगे और सर्किट को ऑन करोगे तो उसमें से इलेक्ट्रिसिटी बहेगी। वैसे में अगर आप बीच में से उसके सोर्स को निकाल भी दोगे तब भी उसके अंदर चार्जेस बहते रहेंगे। कारण ये होगा कि उसके अंदर रेजिस्टेंस जीरो होगा। अब अगर रेजिस्टेंस जीरो है तो करंट को बहने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, यानी कि ऐसे मटेरियल जो बिना किसी सोर्स के भी अपने अंदर से चार्ज फ्लो करवाएं उन्हें Superconductor कहा जाता है। तो अब सवाल ये उठता है कि क्या नेचर में नॉर्मली Superconductor एग्जिस्ट करते हैं? तो देखिए, नेचुरली Superconductor मिलने की पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है, लेकिन साइंटिस्ट ने ये स्टडी किया है कि जो भी मीटोराइट यहाँ धरती पर आकर गिरते हैं, अर्थ पर गिरते हैं, उनका जो मेटल होता है वो एज ए Superconductor काम करता है, यानी कि उसके अंदर रेजिस्टेंस बहुत ही कम होता है। अब कभी-कभी उन मीटोराइट्स की ये Superconductivity की जो प्रॉपर्टी है वो इस पर डिपेंड करती है कि वो मीटोराइट आए कहाँ से हैं। उसके अलावा प्रोफेसर के ऑन्स ने बहुत से Superconductor बनाने की भी कोशिश की थी, जैसे मरकरी के बारे में मैंने बताया 4.2 केल्विन, पीबी यानी कि लेड 7.2 केल्विन पर एक Superconductor की तरह काम कर सकती है, लेकिन ये टेम्परेचर्स तो बहुत ही कम थे और इतने टेम्परेचर्स को अचीव करना बहुत मुश्किल काम था। इसीलिए साइंटिस्ट ने बाद में एलॉयज बनाना शुरू किए, यानी कि उन्होंने मटेरियल्स को मिला करके एक अलग मटेरियल बनाना शुरू किया, जैसे कि प्लूटोनियम, कोबाल्ट और गैलियम को मिला करके एक एलॉय बनता है। ये जो एलॉय है 18.5 केल्विन पर एज ए Superconductor काम करने लगता है। और आजकल तो रिसर्च इस पे चल रही है कि हम ऐसे एलॉयज बनाएं जो रूम टेम्परेचर पर एज ए Superconductor काम करें, क्योंकि रूम टेम्परेचर पर काम करने वाले Superconductor पावर सेविंग में हमें बहुत काम आ सकते हैं कि एक वायर में हम जितना करंट दौड़ाते हैं उसका रेजिस्टेंस अगर जीरो हो जाए तो उतने ही पावर में हम बहुत ज्यादा काम कर सकते हैं।
इसके अलावा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बनाने में भी Superconductor का यूज किया जा सकता है, यानी कि जितना कम रेजिस्टेंस होगा उसकी कंडक्टिविटी उतनी ही ज्यादा होगी और उतना ही स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेट बन के हमारे सामने आएगा। तो दोस्तों ये थे Superconductor. आई होप आपको समझ में आए होंगे और Superconductivity आपको समझ में आई होगी। इसके अलावा अगर इसके अंदर आपको कोई क्वेरी आती है, कोई दिक्कत आती है, कोई सवाल आता है या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.